हालो फ्रेंड्स मैं हूँ अरचना जेन ओधिकुईनों कीचन में आपका स्वागत है आज हम जो रेसिपी बनाने वाले हैं उसते तो भै बच्चे आज बहुत ही खुश होने वाले हैं क्योंकि यह जो रेसिपी है एक तो आसान है लेकिन इसे बनाने के बाद आप खुद बर यकिन नहीं कर पाएंगे कि यह आपने खुद बनाया है और बच्चे तो आपको कह देंगे कि मम्मा यू आर ग्रेट तो ऐसी यह जो रेसिपी है हम जल्दी से शुरू करेंगे रेसिपी का नाम है ओरियो कोकोनट जेली केक यह जो केक है दिखने में इतना डेलिशयस लगत लेकिन इसे बनाने के लिए हम घर पर जो चीजे अवेलेबल होती है उनसे ही इने बनाएंगे तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं लेकिन फिर से मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए साइड मे बारे में मुझे कमेंट भी जरूर करिए तो चलिए शुरू करते हैं तीन लेयर वाला ये जो केक है दिखने में जितना ओसम लग रहा है उतना ही खाने में भी बहुत ही डिलिशियस है इसके हर एक लेयर में अपना एक स्वाध है तो हर एक लेयर के अलग-अलग टेस्ट व बनाने के लिए यहां पर हमने फ्रेश कोकोनट लिया है एक जिसके मैंने इस तरह से पतले-पतले टुकडे कर लिये है उसके बाद में 15-16 हमने यहां पर ओरियो बिस्किट लिये है रेडिमेड जेली पाउडर का एक पैकेट हमने लिया है स्ट्रॉबेरी फ्लेवर वाला च इस तरह से क्लिंग रैप से रैप कर लिया है तो यह जो क्लिंग रैप होती है इस तरह से बाजार में आसानी से अवेलेबल हो जाती है और अगर आपके पास यह अवेलेबल नहीं है तो आप कोई भी प्लास्टिक या फिर बटर पेपर से इस तरह से कोट कर सकते हैं अब हम सबसे पहले हमें जो कोकोनट हमने टुकड़े करकी लिए हैं तो इसे ग्राइंड करना है मिल्क है वह अलग कर लेना है तो अब हम जो टुकड़े हैं फ्रेश कोकोनट के उसे मिक्सी पॉर्ट में डाल देंगे और इसी में हमने अब लिटर पाणी का यूज करना है तो पहले मैं 200 ml पानी इसमें डालोंगी मतलब आदा पानी इश में डालोंगी और अब इसे ग्राइंड कर लेती हूं अब फिर से हम इसमें थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे और इसे फिर से इसी तरह से चर्म कर लेते हैं तो देखिए हमने इसे अब मिक्सिजार में ग्राइंड कर लिया है और अब एक मलमल का कपड़ा हम एक बाउल पर डाल देते हैं क्योंकि हमें दूद को अलब करना है इस तरह से अब स्क्रीज करके हम जो पूरा मिल्क है उसे अलब कर लेंगे हमने अब जो पूरा दूद है उसे निचोड लिया है और अब नारियल का यह जो बुरादा बच जाता है तो यह वेस्ट नहीं जाता आप चाहे तो इसके लड़ू या फिर वर्फी भी बना सकती है तो इसे मैं साइड में रग देती हूं और अब हमें जो ओरियो बिस्किट है इसके टुकड़े कर लेंगे और इसे हमें मिक्सी जार में इसका भी पाउडर बनाना है तो अब मैं मिक्सी जार में इसका पाउडर बना लेती हूं अब हमने ओरियो बिस्किट का भी आउडर बना लिया है तो इसमें एड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश क्रिम बिल्कुल थोड़ी सी फ्रेश क्रिम हमें इसमें एड करनी है और अब इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे फिर से थोड़ी सी एड करती हूँ लगबग हमने एक टेबल स्पून फ्रेश क्रिम इसमें एड की है और इसे हमें जस्ट क्रम्बल करना है इसका डो जैसा नहीं बनाना है इसे चलिए अब हम औरियो बिस्कित के इस मिश्रन को केक टीन में इस तरह से इवनली स्प्रेट करते जाएंगे और इसके बाद बिलकुल हलके हातों से हमें इसे प्रेश करते हुए और यो बिस्कित के जो बेस लेवल है उसे त्यार करना है तो हलके हातों से इस तरह से प्रेश करते जाएंगे हम इस के बाद में हमें इसे साइड में रख कर जो आगे के दो लेअर उसे भी प्रेपेर करना है किना निकाला है। उसमें से आदे से जादा में सॉस पैन में और इसे ग्यास पर चड़ा देते हैं। जश्ट गरम करना है हमें इसे आप सॉस पैन को हमने ग्यास पर रख दिया है और जो बचा हुआ मिल्क उसमें हम एड करेंगे कॉण सार्च। और इसकी एक सलरी बनानी है तो अच्छे से इसमें मिक्स अब करेंगे देखिए अब दूद जो है गरम हो गया है तो हम इसमें एड करेंगे चीनी लगबग में इसमें दो टेबल स्पून चीने एड करूंगी और इसे मिला लेती हूं और अब इसमें एड करते जाओंगी चीनी इसमें मिल्ट हो रही है तो अब जो चीनी है पूरी तरह से डिजॉर्ड हो गई है अब हम इसमें डालते जाएंगे कॉर्ण स्टार्च वाली सलरी और इसे एक साथ ऐसे ही चलाते रहना है ग्यास को फूल नहीं किया है हमने तो देखिए हमारी कोकोनट मिल्क वाली जो पूरिंग है लंप स्प्री बिल्कुल तयार हो गई है और इसे कुक करने के लिए हमने ना ही तो जिलेटिन का यूज किया है और ना ही तो अगर अगर पाउडर का तो अब हमारा लंप स्प्री बैटर बिल्कुल तयार है ग्यास बिस्किट को हमने सेट करके रखा था, वो केक टिल निकाला है और इसमें पोर करेंगे, यह जो पूरिंग हमने बनाई है उसे, अब हम इसे थोड़ा सा टैप करेंगे और रूम टेंपरेचर पड आने के बाद इसे फिर से फ्रीज में रख देंगे, अब हम पैकेट में से जो स्ट्रॉबेरी फ्लेवर वाली पाउडर है, उसे निकाल लेंगे, और अब इसमें एड करेंगे पानी, तो हाफ लिटर पानी हमने इसमें एड किया है, अब जब तक के जेवी पाउडर इसमें अच्छे से रिजॉल नहीं हो जाती, तब तक हम इसे ऐसे ही चलाएंगे, तो देखिए, हमने जेवी पाउडर को इसमें अच्छे तरह से डिजॉल कर लिया है, और अब जस्ट दो तीन मिनिट तक हम इसे ऐसे ही कुक होने देंगे, और जो ओरियो वाली लेयर पर हमारी कोकोनट पुडिंग हमने सेट होने के लिए रग दी थी, अब वो अच्छे से सेट हो गई है, तो स्पून का यूज करके ये जो जेली वाटर है, इसे इस तरह से पोर करना है, डिरेक्ली इस पर पोर ना करें, तो अब मैं इस तरह से इसकी लेयर बनाऊंगे, अब रूम टेंपरेचर पर आने के बाद हम इसे कम से कम एक से दो घंटे के लिए फ्रीज में रख देते हैं, देखिए, दो तिन घंटे बाद हमारी जो तीन लेयर वाला केक है, वो बनकर बिल्कुल तयार है, और इसे मैंने डिमोल्ड कर लिया है, क्लिंग रैप की वज़े से एक दमासानी से डिमोल्ड हो गया है, और अब मैं इसे काट कर दिखाती हूँ, वाउ, तो दिखिए, तीन लाइक, शेर और कमिंट भी कर दिजिए, और ऐसे ही नए नए रेसिपी सिखने के लिए मेरे चैनल पर बने रही है, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए